Hello friends, welcome back to my channel तो आज मैं आपकी लिक ऐसा सिरम लेकी आई हूँ जिसका आपको लगतार दो हफ्तोजक यूज करना है और आपके बाल दो से तीन गुना तेजी से बढ़ेंगे और साथ ही आपके बालों का जणना भी रोखेगा फ्रेंट्स बाल जणने के कई कार्ण हो सकते हैं जैसे कि गलक खानपान, बालों में धूल, मिट्टी और पॉल्यूशन का जमना और हर्मोनल जेंजिस एक रिसर्च में भी पाया गया है कि 10 में से 8 लोग बालों से जूड़ी किसी ना किसी समस्य से परिशान रहते हैं तो फ्रेंट्स आध जो मैं आपके लिए सेर्म लेकी आई हूँ यह आपके बालों को घना बनाएगा, मोटा बनाएगा और साथ ही इस से आपके बाल मजबूत होगे तो चलिए फ्रेंड्स जानते हैं इस hair serum को कैसे बनाना है इस hair serum को बनाने के लिए आपको सिर्फ तीन चीजों के ज़रूरत है जो आपके घर की नसोई में असानी से मिल जाएंगी तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए garlic जिस तरह से आपको वीडियो में दिख रहा है आपको गार्लिक इस तरह से मीडियम साइज का रखना है जादा बड़ा नहीं लेना मीडियम साइज का गार्लिक लेना है मैंने यहां पर दस से बारा लसुन की कल्या लिए हैं गार्लिक में पाया जने वाला मैगनीशियम पोटा कार्ड उनके बाल ग्रे हो जाते हैं उन्हें भी गार्लिक कप्रियोंग जरूर करना चाहिए इसके बाद जो मैंने अगली चीज ली है वो है अनियन फ्रेंट्स आपको लाल रंग के ही अनियन का यूज करना है जब आप मार्किट में जाएंगे तो आपको कई तरह के प्यास म सकते हैं और इसमें चोटे-चोटे कट लगा सकते हैं देखिए फ्रेंट्स मैंने यहां पर प्यास में चोटे-चोटे-चोटे कट लगा लिए हैं ताकि मुझे प्यास को काटने में असानी हो आपको भी कुछ इसी तरह से प्यास को चोटे-चोटे तुकटों में काट लेन जो हमारे हेर फोर प्रॉब्लम को दूर करने में और हमारे सर से डैंडरफ को गायब करने में बहुत मदद करते हैं इससे हमारे हेर सेल और भी बहतर होते हैं जिससे हमारे बाल घने दिखाई देते हैं मजबूत बनते हैं और साथ ही साथ हमारे बालों का जढ़ना भी रोकता ह जैसे कि हमने इसमें तीन चमच मेथी दाना डाल दिया है अब हम इसमें पानी मिलाएंगे पानी हमें एक कप के बराबर लेना है ध्यान रहे पानी ना तो जादा ठंडा होना चाहिए और ना ही जादा गरम आपको यहां पर नॉर्मल पानी का यूज़ करना है अब चमच की सह चन्नी की मदद से चान लेंगे ताकि पानी और मेथी दाना अलोग हो जाए अब हमारा मेथी दाने का पानी त्यार हो चुका है इसके बाद हम अनियन और गार्लिक लेंगे अनियन और गार्लिक का मिक्सर की मदद से स्मूध पेस्ट बना लिए अब हम चन्नी लेंगे और च कीजिए आप इसे 2 से 3 मिनिट तक लागता हिलाई यह ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और यह हमारा हीर सिरम प्रोप आपको इसल्म के से लिए और अगर है तो बालों को अच्छी तरफ यहां चैंद किजिए और बचे हुए सीरमगों अपने बालों की लैंठ तिपे लगाईए अगर आप चाहें तो इसका दिनकी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन अगर आप इसका रात में इसके ज्यादा साइदे आप रात बार इस सिरम को अपने बालों में लगाईए और सुबा शैंपू से धो लीजिए आप इस सिरम को हफते में दो से तीन बार यूज कीजिए इससे आपके बाल ठिक होंगे स्ट्रोंग होंगे और भी शाइनी बनेंगे लगातार इसके इस्तेमाल से आपके बालों की ग्रो दो से तीन गुणा बढ़ेगी और हेर सिरम होने के कारण यह आपके बालों में चिप चिप भी नहीं करेंगा आज की वीडियो यहीं तक थी थैंक्स फूर बॉच्छें